नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। आज टीचिंग पामिस्ट्री के अंदर ये जानने की कोशिश करेंगे जो गुरु पर्वत होता है उस पर नॉर्मल कब बीमारियां किस व्यक्ति को लगती हैं। क्या मतलब सर, किस व्यक्तियों को कौन सी सर समझ नहीं आया कि अलग अलग व्यक्तियों को अलग अलग बीमारियां लगेंगी। जी, उसमें mind line काम करेगी। mind line काम करेगी, बिल्कुल जी mind line काम करेगी। बीमारियों में गुरु पर्वत और मस्तिष्क रेखा, ये क्या मैं बता रहा बताने चाह रहा हूं टीचिंग पामिस्ट्री में, वो आप ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। देखो, ये तो हमें सब पता ही है कि जो गुरु पर्वत होता है उसकी जो जो प्रीमिसेस होती है वो ये होती है। ये असल में क्या होता है, और सारे ग्रहों को यहाँ तक का स्थान मिलता है, लेकिन इसको जो है यहाँ तक का स्थान मिलता है। ये बड़ा ग्रह होता है ना, तो ये चीज़ समझ आ गई जी, आ गई। अब ये लोग जो होते हैं करते क्या है, पहले तो ये नॉर्मल चीज़ों में समझते हैं कि गुरु पर्वत के जो बृहस्पति क्षेत्र किसी का जो है ठीक है तो उसकी लोगों की फीलिंग क्या रहती है। ये क्या करते हैं, दूसरों पर ना अधिकार जमाना, संगठन जोड़ना बनाना, समझ रहे हो, आगे रहना, ऊंची सोच रखना, ऊंचे लक्ष्य प्राप्त करने की एक प्रबल इच्छा जाहिर करना अपने मन में, सब सब क्या हो रहा है, mind line, मन में रखना, प्रबल mind line, ये सब mind line का ही गेम है, समझ रहे हो। लेकिन वो अगर सही है और mind line ठीक है तो ये पॉजिटिव होता रहेगा। और अगर mind line में भी कोई दिक्कतें हैं, जैसे अब मान के चलिए mind line में थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत आ गई, कुछ आ गया, अगर इससे ये आ गई ना, इससे ना क्या कौन सी बीमारी लग जाएगी, केवल कमर दर्द होगी क्या? गलत कहते हो आप। दौरे पड़ने, फीट्स पड़ने, मिर्गी के दौरे या कुछ और, बेहोश हो जाना, ठीक है, ये भी रहता है इसमें। ये केवल एक तरीके की नहीं होती है। कमर, एक वीडियो बनाऊंगा, एक व्यक्ति हैं, उनके कमर ही टूट गई। अब वर्ड मत समझते हो, टूट जाना, कमजोरी के कारण कमर टूट गई। क्या बात कर रहे हो, अब दिखाऊंगा, बेड पे खड़ा ही नहीं हो पा, ठीक है। और अगर जैसे इसमें कुछ mind line में दिक्कतें आ गई तो क्या होगा, घमंड आ जाता है। क्या बात कर रहे हैं जी, घमंड। ये थोड़ा सा जैसे ये दबा हुआ चपटा सा है ना, यहाँ पर एक घमंड आ जाएगा। अब ये विदेश जाना चाह रहे हैं, अपनी आ, क्या है कि अभी चीज़ें इन्हें मिल नहीं रही। ये रही विदेश की रेखाएं, ये विदेश की रेखाएं हैं, ठीक है। ये ये यहाँ पर एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने मेंशन करके बता दिया, इनका रिलीज़ हो चुका है। तो अगर ऐसे व्यक्ति क्या होगा, अगर चले गए आ, थोड़ा सा, क्यों? क्योंकि वो एक फीलिंग आ जाएगी, मैं गया, तो थोड़ा सा भी रिफ्लेक्शन पे आए तो दिक्कत, क्योंकि देखो यहाँ दिक्कत है ना, आ रही है ना। अच्छा, अपना गुणगान करेंगे, देखो भाई ऐसा है मेरे अंदर ना ये टैलेंट है, ठीक ठीक है, ये चीज समझे। और अगर सही है तो आत्मविश्वास, ठीक है, ऊंचाइयों तक पहुंचने की एक ललक, ठीक है। ये ग्रह जो होता है सब ग्रहों से डिफरेंट होता है और इसमें ज़्यादा गुण होते हैं। बस इस चीज़ का ध्यान रखना, बुढ़ापे से इसकी तुलना की जाती है। अगर ये सही है और इस पर अगर रेखाएं चल रही हैं तो बुढ़ापे से इसकी तुलना की जाती है कि बुढ़ापा आपका अच्छा जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ आ गई। अब बात आती है थोड़ा सा अलग समझने की। मान के चलो आपको किसी एनालिसिस करना है और आपको उन व्यक्तियों की फीलिंग्स को भी पकड़ना है, तो इसको दो तरीके से समझते हैं, ठीक है। अगर mind line, अगर माइंड <clears throat> सॉरी अगर mind line ठीक चल रही है और गुरु पर्वत ठीक दिख रहा है तो आप समझ जाइए कि ये क्या है, ये पॉजिटिव गुरु है, बृहस्पति पॉजिटिव है। और अगर mind line अगर आपको डिस्टर्ब दिख रही है और उस mind line, केवल mind line को पकड़ना, और अगर आपको थोड़ा सा भी रिफ्लेक्शन गुरु पर्वत पर दिख रहा है तो आप इसे नेगेटिव, नकारात्मक बृहस्पति समझिएगा। ये तो ये रहा। अब इसी बीच में थोड़ा सा आपको और सपोज कोई अपनी डेट ऑफ बर्थ दे देता है, समझ रहे हो कि सर आ, मैं ना <clears throat> 19 फरवरी को जो है मैं पैदा हुआ था, सन ये था। एक कहता है कि मैं 19 मार्च को पैदा हुआ था, तो कोई कहता है कि मैं 27 मार्च को पैदा हुआ था। तो ये अगर जैसे ही मन में आए ना आपको, उसका अपने देखा कुछ नहीं करना, ये और उसकी mind line को चेक कर लो और गुरु पर्वत को चेक कर लो, वहीं दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। क्या बात कर, नकारात्मक बन जाएगा ये ये कि ऐसे व्यक्ति जो इन इन तारीख में कौन सी, फरवरी से लेकर मार्च, फरवरी से लेकर मार्च, यानी आप 19 फरवरी से लेकर 28 मार्च तक मैक्सिमम, वैसे 20 मार्च होता है लेकिन फिर भी 28 में आ जाता है, कुछ केसेस में आता है, तो 28 मार्च तक आ जाए और उसका यहाँ ये चपटा और कुछ mind line पर चीज़ें आपको डिस्टरबेंस दिखे, तो उसकी सोच को कैसे आप, आप बताओगे, किसी के एनालिसिस में कैसे समझाओगे, ठीक है। अब इनकी जो महत्वाकांक्षा होती है ना, वो क्या एक अपना रूप धारण कर लेगी, वो मानसिक रूप में चली जाएगी, मानसिक रूप में चली जाएगी। एक चैनल है, मैं तो हमेशा कहता हूँ, वो मछली वाले अंकल, वो क्या करते हैं, यहाँ से ये रेखा बन, प्लान बहुत बनाते हो, प्लान बहुत, उन्हें एक्चुअल में टेक्निकल चीज़ पता ही नहीं है कि इस तरीके से नहीं कहते, रटी रटाई बातें नहीं बोली जाती। वहां पर मानसिक रूप से महत्वाकांक्षा, इसका मतलब क्या है, उसमें मानसिक विकास अधिक होता है। अब ये क्या करते हैं, व्यवहारिकता कम हो जाती है। देखो, किसी की लाइफ में मानसिकता अधिक है और व्यवहारिकता कम है तो वो व्यक्ति क्या होगा, सोशल होगा? नहीं होगा। वो क्या करेगा, उसको थोड़ा सा घमंड होगा, होगा। व्यवहारिकता में क्या आएगा, वो अपना देखेगा व्यवहारिकता में, और, और, और क्या देखता, और मानसिकता में क्या आता है, पढ़ाई। अच्छा, उसे अपने से मतलब है, पढ़ाई से मतलब है, ठीक है, उसे आगे बढ़ने से मतलब है। थोड़ा सा क्या होगा, सेल्फिश होना शुरू हो जाएगा। उसे किन सब्जेक्ट में ज़्यादा रुचि होगी, हिस्ट्री में, साइंस में, भूगोल में, ठीक है, और जहां पर वो पीएचडी करना चाहता हूं मैं सर, और पढ़ाई करना चाहता हूं, आप समझ जाना। ओह अच्छा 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 अच्छा, तो गुरु पर्वत और mind line ये व्यक्ति के पढ़ाई में बहुत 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 सहायता देती है। तो अगर किसी के यहाँ पर यव के निशान आ गए, कुछ आ गए, तो घबराने की जरूरत नहीं। गुरु क्या करता है, ये हर जगह को कमी करता है। इसमें यव के निशान को भी थोड़ा बहुत इसको नीचे, और कहीं पर इतना सत्यानाश कर देगा, लेकिन यहाँ पर क्या करेगा, एक साल खराब कर देगा कुछ और। अगर, अगर किसी सपोज किसी की mind line खराब है और किसी के यव के निशान यहाँ पर भी हैं और यहाँ पर भी हैं, गलत आदतें लग जाएंगी, गलत आदत, किसी गलत संगति में पड़ जाएगा, समझ रहे हो। मंगल थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है और यहाँ पर भी यव के निशान थोड़ा बहुत, यहाँ पर डिस्टर्बेंस, गलत संगति में डल जाएगा। तो ये, ये क्या कर रहा है, ये नकारात्मक चीजों पहलू पर ज्यादा काम कर रहा है और ये सेल्फिश हो रहा है, अपना ध्यान रख रहा है।
मानसिक रूप से महत्वाकांक्षी होता है, तो वो चैनल क्या कहता है, महत्वाकांक्षी होते हैं। एक वर्ड, मानसिक रूप से महत्वाकांक्षी होता है और आत्मविश्वास की उसमें कमी रहती है। मेरा कंसंट्रेशन नहीं होता सर, इसके लिए कुछ उपाय बताओ। कंसंट, फिर वो कहते हैं ये दोनों चुड़, जो जुड़ के चलती है। अरे आप पहले चीज़ों को समझने की कोशिश करो कि क्यों ऐसे व्यक्तियों को प्रॉब्लम आती है। योजनाओं को ऑर्गेनाइज्ड करने में कठिनाई आती है, ठीक है, और इन कारणों से वो अपने आप को थोड़ा सा ना दूसरों से छुपा कर रखते हैं। और यही रीजन होता है कि क्या होता है कि जो वो काम अपनी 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 लाइफ में आगे करना चाहते हैं ना, वो कहीं ना कहीं किसी से सीख कर करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि क्या होता है, तेज होता है ना, घुन्ना आदमी होता है ना, घुन्ना एक वर्ड, ये ये वो बन जाते हैं, मानसिक मानसिकता ज़्यादा बन रही है। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया कि इनका पढ़ाई से रिलेशन ज़्यादा हो जाता है, तो अब साहित्यकार मान लो, ठीक है, कलाकार मान लो, देखो आर्टिस्ट भी यहीं से निकलता है, संगीतकार भी, उसके लिए बुध पर्वत जो होता है वो देखा जाता है, पर लेकिन फिर भी अगर किसी का ये है, शुक्र वाले की तरफ ध्यान मत देना कि शुक्र वाले होता है तो संगीतकार बनेगा, कलाकार बनेगा, ना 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 ना, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं। जहां पर केवल केवल आपकी mind line ही और गुरु पर्वत ही काम करता हुआ दिखाई देगा। और ऐसे लोगों के ऐसे ऐसे मतलब इस जो जो मैंने अभी कंडीशन नकारात्मक बताई है, उनको बीमारियां कौन सी ज्यादा लगती हैं? देखो सोचते ज्यादा है ना, वो सोचते ज्यादा है, तो निराशावादी होने के कारण ना क्या होता है, नींद नहीं आती है। अरे बाप रे, अच्छा, तो वो कहते हैं कि mind line पे एक टुकड़ा जो है वो टुकड़ा किसी का टूटा हुआ ही नहीं होता, तब भी वो व्यक्ति कहता है कि मुझे तो नींद ही नहीं आती है, और आपको बात ही नहीं समझ आ रही कि भैया क्यों नहीं आ पा रही है। तो उन्हें गठिया रोग, अरे सर जोड़ों में बड़ा दर्द रहता है मेरे, और मेरे को ना असल में मेरा ना थोड़ा सा जो हार्ट है ना वो थोड़ा सा ऐसा लगता है कि वो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है, बढ़ रहा है, क्या है क्या है, उसमें भी कुछ कमियां दिखती हैं। पीलिया उसे जरूर होता है, याद रख लेना, जिंदगी में पीलिया जरूर होगा। उसका सांस फूलने की प्रॉब्लम, मैंने कहा ना जिगर से रिलेटेड कुछ सांस फूलने की, ऐसे व्यक्तियों को बीच बीच में ना कहीं ना कहीं घूमते रहना चाहिए, अपनी हवा चेंज करते रहना चाहिए। ये तो रहा देखो वो कि थोड़ा सा mind line में दिखते और थोड़ा सा फ्लैटपन अगर ये हो तो। अब मान के चलो किसी की आपने mind line अच्छी देखी है और किसी का पर्वत भी अच्छा देखा है, अब उसके बारे में में हम बात कर लेते हैं।
ठीक है, अब वो लोग जो होते हैं ना, वो वो कब पैदा होते हैं पहले तो ये समझ लो। जैसे मैंने उसका बताया था 19 फरवरी, ये 21 नवंबर से लेकर फिर वही वाली बात 20 दिसंबर वैसे और 28 दिसंबर तक मैक्सिमम खींच दीजिएगा। ठीक है, अब यहां mind line भी ठीक चल रही है और ये भी ठीक है। अब ये क्या करेंगे? अरे सर मैं ना असल में क्या हूँ, मेरे मेरे अंदर एक सबसे बड़ी कमी यही है कि मैं एक बार जो चीज़ ठान लेता हूँ ना वो करता ज़रूर हूँ, वो पूरा करता हूँ। मैं हूँ महत्वाकांक्षी तो हूँ, मैं डरता भी नहीं हूँ किसी से, मैं किसी की परवाह भी नहीं करता, और मैं कोई भी कार्य करता हूँ ना पहले उसे सोच समझ के काम करता हूँ, चाहे उसके बाद मेरा कितना भी कोई विरोध कर दे, मेरे को उसकी कोई परवाह नहीं होती है। ठीक है, अरे भैया ऐसा करना, आप ये लो टेबल के नीचे ना 1 लाख रुपया मैं दे रहा हूँ, आप लेकर ये मेरा काम करा देना। नहीं यार चाहिए ही नहीं, मेरी पोस्ट इतनी बढ़िया है, मुझे इनकी इनकी लालच ही नहीं। वो लालच वो ना ना ना, मेरे सिद्धांत बहुत बढ़िया है, मैंने अपने रूल एंड रेगुलेशंस बना रखे हैं, मैं उनको तोड़ नहीं सकता। और मेरे ऊपर किसी ने विश्वास कर लिया, मैं उसका विश्वास नहीं तोड़ूंगा, ये याद रख लीजिएगा। और जो तुम मुझे ये वाला जो ये रिश्वत दे रहे हो, अब तुम पर भी मैं केस करूंगा, याद रख लेना। यानी धोखाधड़ी जो भी करना चाहता है उसका विरोध जरूर करते हैं। देखा है ना कुछ लोग, आपको देखा है कि 15 रुपए के लिए एक केस था, एक व्यक्ति ने अपना स्कूटर पार्किंग में खड़ा करा और 15 रुपये उससे ना अगले घंटे पर पता नहीं कितने घंटे के बाद उसने चार्ज कर लिया और उसने कहा नहीं नहीं अभी घंटा नहीं हुआ इतने, और पर लेकिन वो माना नहीं, देना पड़ा उसे। तो उसने क्या करा, कोर्ट में केस करा, कोर्ट में केस करा, 17 साल केस चला, कोर्ट ने 100 रुपये उसे पेनल्टी डाली, समझते रहना, 100 रुपये पेनल्टी डाली और उसे कहा कि वो पैसा और 100 रुपये अलग से दे। 20 15 17 साल उसने कितने लाख रुपया खर्च कर दिया। लेकिन ये होते हैं लोग जिनमें नाक की लड़ाई आती है ना, इसने गलत कैसे करा। तो मैं आपको बता रहा हूं ऐसे लोग भी हैं, होते हैं, ये समझ जाना चाहिए दूर से। ठीक है, अब ये लोग क्या करते हैं, अपनी फील्ड में कम से कम दिक्कतों पर आगे बढ़ते हैं। गंजे जरूर होते हैं, मतलब बाल झड़नों की प्रॉब्लम जरूर रहती है। कोई भी संगठन बनाने के लिए, अच्छा सर वो ऑर्गेनाइजेशन बनाने के लिए कहते हैं कि मैं पार्टी में इसमें, हाँ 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 हाँ, अच्छा मैं ना अपनी लाइफ में जॉब करता हूँ, पर लेकिन ना मैं और मैं हेड हूँ, मैं हेड हूँ, पता है आपको, मैं वहाँ का हेड हूँ। अच्छा अच्छा, तो ऊपर तक पहुँचते हैं। अच्छा, और इन लोगों के ना अपने से ऊपर लोगों के साथ संबंध होते हैं, ठीक है, व्यापार में अच्छा करते हैं, और ये जरूरी नहीं समझते। एक बात याद रख लेना कि ऐसे लोग ना, अगर सपोज किसी के फादर कोई काम कर रहे हैं और ये पढ़ाई में है सब कुछ, यार कुछ नहीं, ये मैं ये काम नहीं करूँगा, ये काम नहीं करूँगा। मुझे अभी तक याद है, मेरा एक फ्रेंड था, उनके फादर का ढाबा था, ढाबा था, ढाबा, लेकिन वो ढाबा इतना चलता था, आज से मैं 25 साल पहले की बात बता रहा हूँ, इतना चलता था, इतना चलता था कि उस टाइम पर महीने के 5 लाख रुपया कमा लेते थे, अंधी कमाई थी। और वो लड़का कहता है ना मैं सीए बनूंगा, सीए बनूंगा, सीए बनूंगा। और वो उसके पापा ने कहा अरे भाई सीए बन के भी तो पैसा ही कमाना है, नहीं बनूंगा, नहीं बन ही नहीं पाया, सीए नहीं बन पाया। फिर कहता है पापा का काम नहीं करूंगा, जूते की दुकान खुलवाई, वो काम नहीं करूंगा, नहीं ये छोटा काम है। औरतों के आदमियों के पैरों पे जूते डलवाना वो नहीं उसे पसंद आ रहा था, दूसरा काम नहीं समझा। तो ऐसे लोग क्या करते हैं, अपने जो पिता जो होते हैं ना, उनकी, उनके काम में भी उनको इतनी रुचि नहीं होती है, जरूरी नहीं समझते कि वो उसमें भी लग जाए। और यही रीज़न होता है कि जो शुरुआती टाइम पीरियड होता है ना, ऐसा बच्चा क्या होता है, थोड़ा सा जिद्दी हो जाता है और माता पिता को चिंता होती है, भाई ये क्या करेगा यार ज़िंदगी में, ये तो हमारा तो कुछ समझ ही नहीं रहा। देखो है पॉजिटिव बंदा वो व्यक्ति, लेकिन एक कारण मैं फिर कहता हूं कि फिर वही वाला फार्मूला आजमाना शुरू कर दिया करो कि आपने कि अगर कोई एक रेखा यहां पर निकली है और उसके ऊपर से एक रेखा निकली है और एक ये निकली है तो वो जरूर काम करेगा। और केवल अगर यहां पर रेखा निकलकर, यहां पर रेखा निकलकर यहां पर है तो उसे अपने पिताजी के काम में बैठेगा, मन ही नहीं लगेगा। मैं क्यों कहता हूं कि ये वाले फार्मूले आजमाया करो, क्यों? क्योंकि थ्योरी आपके पास नहीं है। बस यहां पर एक लाइन आ गई और उसका मतलब वही है। अब मतलब तो वही समझ आ रहा है पर लेकिन आपको तो थ्योरी ही नहीं मालूम, तो आप, आप क्या करोगे भाई, इक्वेशन कैसे सॉल्व करोगे, पता ही नहीं।
ठीक है ना। तो माता पिता को चिंता रहती है, और इसके लिए तो मैं हर पेरेंट्स को कहता हूं कि अगर वो टेस्ट कर लो, ऐसे व्यक्तियों को स्वतंत्र निर्णय देने की शक्ति रखे। बेटा आ, कौन सा सब्जेक्ट, नहीं पापा मैं ऐसा करता हूँ, मैंने ना साइंस ही लेनी है, आप आप रहन दो, आप ये चीज़ें मैं कर लूँगा, मैं पायलट बनना है मुझे, हाँ ठीक है बेटा चल चल कर ले, चल देख ले, हाँ हाँ मुझे कॉन्फिडेंस है ना, मैं कर लूँ। ये ऐसे लोग होते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। तो ऐसे पेरेंट्स को क्या करना चाहिए? यस, अब इनकी सबसे बड़ी कमी क्या है? ये किसी भी काम में करते हैं तो ऐसे तुल के काम करते हैं और इतना जोश दिखा देते हैं कि हर सीमा को पार कर देते हैं, यानी ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं। यही कारण होता है कि ये सफलता हाथ में आते आते बैक साइड में लगती है। यानी इनको बस एक चीज है, भैया ज्यादा एक्साइटमेंट नहीं, ज्यादा नहीं, रिजल्ट नहीं, मेरे सौ में से सौ ही आएंगे, नहीं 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 नहीं, ओहो निराश हो जाएंगे, ना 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 सौ में से ना, पहले ही कम सोच के चलो, नहीं कटेंगे तीन चार नंबर तो कट सकता है ना, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं। यानी थोड़ा सा अपने इस लेवल को थोड़ा सा नीचे रहने की कोशिश करना चाहिए, यह सबसे बड़ी कमी होती है। और यही रीजन होता है कि ये क्या करते हैं, स्विच ऑन करना शुरू कर देते हैं, अरे यार जल्दी, क्योंकि इन्हें तरक्की चाहिए होती है ना, ये नहीं कर रहा चलो चलो दूसरा, उसमें तरक्की, हाँ हाँ ये नहीं, ये स्विच ऑन कर देते हैं। मैंने असल में क्या था, मेरे पास साइंस थी और मैंने क्या करा उसके बाद ना मैंने दूसरा सब्जेक्ट लेके फटाफट वो जी उन्हें नौकरी लग गई, उसके बाद वो नौकरी में तरक्की लगी एंड तो मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ा इस चीज़ का। तो ये लोग क्या कर, इनको एक स्टेप से दूसरे स्टेप पर तरक्की मिलती रहती है, लेकिन mind line जरूर देखनी चाहिए इस चीज़ के लिए, बस इतना कहूँगा। और अब बात आती है कि इनको इनको कौन सी बीमारियां लगती हैं, तो इनको बीमारी लगेगी गठिया की तो लगेगी, पाचन शक्ति खराब हो जाएगी, ठीक है, जीभ के, जीभ में यानी अरे जीभ में छाले होना, टॉन्सिल्स होना, गले का, अरे वो तो सर बुध का कारक होता है, नहीं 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 इनका भी होता है। फोड़े फिंसी, अरे सर वो तो, वो तो केतु का कारक होता है, बुध का कारक होता है, एलर्जी का, ना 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 ना, कर लो कर लो, इनमें भी एग्जे देख लेना, किसी का बुध बड़ा बढ़िया हो, उसका थोड़ा सा गुरु खराब हो, फोड़े फिंसी भी निकलेंगे, एक्जिमा भी होगा, यानी आपको त्वचा के बीमारियां भी होंगी। तो आज से आपको पता लग गया कि पॉजिटिव होने पर भी बीमारियां आती हैं, गंजापन आता है, बाल झड़ने की प्रॉब्लम आती है, थायराइड की प्रॉब्लम आती है, एसिडिटी की प्रॉब्लम आती है, ठीक है, लीवर की प्रॉब्लम आती है, फैटी लीवर होता है, समझते रहिए। ये पॉजिटिव की निशानी बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। इन चीजों को आप, आप बस डिस्टर्ब है, पति पत्नी में बनेगी नहीं, ये रटी रटाई बातें मत कीजिए, मत कीजिए। तो आज हमने क्या समझा, केवल mind line और इसको, अभी तो हमने ये डिस्टर्ब हो जाएगा तो और कमियां, और कमियां, यहां पर कुछ और चिन्ह आ जाएंगे तो और कमियां, तो वो तो एनालिसिस में समझना है, पर हमें तो फीलिंग्स को पकड़ना था ना, तो फीलिंग्स मैंने आपको क्लियर करके बता दी, ठीक है। तो बस पामिस्ट्री हीलर का जो मेन मकसद है, आपके पास एक रिफाइंड सोच होनी चाहिए एनालिसिस के सामने कि आप बोल सको दस घंटे, पंद्रह घंटे, बीस घंटे, अरे बोलना है तो फिर बोलो, रुको मत। यस, आपको नॉलेज होगी तभी तो बोलोगे, वरना कैसे, आप तो रुक जाओगे, फिर तो बस यही कहोगे पति पत्नी की बनती नहीं है, बनेगी नहीं, और महत्वाकांक्षी होगा, और बस दो चार वर्ड बोलकर ख़त्म कर दो। ये एनालिसिस नहीं होते, ये इनकी सोच नहीं होती, ठीक है, ठीक, ओके जी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।